यहाँ हम पढ़ेंगे लिजान्ड्रे Linear Differential Equation, यानी कि लिजान्ड्रे रैखिक अवकल समीकरण, इसको हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे। तो इसका जो जनरल इक्वेशन होता है वो हम देखते हैं यहाँ पे। ये होती है इसका जनरल समीकरण। यहाँ पर क्या होता है कि ये जो अवकलन है, यहाँ पे एन बार अवकलन है, तो यहाँ पे ए एक्स प्लस बी इसकी पावर भी एन होगी। यहाँ पे ए और ये ए और ये होता है कैपिटल ए, ये सब कांस्टेंट वैल्यू है। यहाँ पे ये अचर है, यहाँ पे कांस्टेंट है। तो यहाँ पे देखो इनकी आइडेंटिटी किस तरह से है कि जितनी बार अवकलन हो रखा है उतनी ही बार इसकी पावर में आएगा। यहाँ पे यहाँ पे एन माइनस वन बार इसका अवकलन हो रखा है, तो यहाँ पे एन माइनस वन इसकी पावर में आ गई इस फंक्शन की। तो इस तरह का जो भी इक्वेशन होगा उसको हम कहेंगे लिजान्ड्रे रैखिक अवकल समीकरण। इसको हल करने का जो प्रोसेस है वो अभी हम पढ़ते हैं यहाँ पे। तो इसकी हल करने की क्रियाविधि है यहाँ पे। सर्वप्रथम तो हम क्या करेंगे, जो भी यहाँ पे हमें ये यहाँ पे ब्रैकेट में दिया हुआ है ए एक्स प्लस बी, इसको हम ई की पावर जेड मान लेंगे। इसको इस तरह से हम मानेंगे तो अब यहाँ पे देखो ई की पावर जेड को हम हटा सकते हैं यहाँ से, तो यहाँ पे जेड का मान आएगा हमारे पास log A x plus B. ये जेड, ये लॉग का जो फॉर्मूला ये कंसेप्ट होता है उसी से हमने यहाँ पे किया है। दोनों तरफ हमने लॉग ले लिया है, तो यहाँ से हमें जेड का मान ये मिल चुका है। तो सर्वप्रथम हम ये काम करेंगे यहाँ पे। इसके बाद हम जहाँ पे एक्स ये ए एक्स प्लस बी है तो यहाँ पे हम इसको सब्सटीट्यूट करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे हम चेंज कर देंगे, इस इस पूरी इक्वेशन को हम जेड के पदों में व्यक्त करेंगे। तो इसके लिए हम डायरेक्ट यदि हम ये मान यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे ई की पावर जेड रखेंगे और फिर इसको सोल्व करेंगे तो काफ़ी कठिन हो जाएगा। तो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ कि कौन से मान आपको यूज में लेना है। तो आपको ये मान यूज में लेना है यहाँ पे ए एक्स प्लस बी, और यहाँ पे फर्स्ट बार अवकलन, क्योंकि यहाँ पे पावर में वन है तो इसका अवकलन हो जाएगा वन टाइम। तो यहाँ पे देखो ये फंक्शन आएगा तो यहाँ पे हम लिखेंगे ए डी वाई, इसके स्थान पे ए डी वाई लिख देंगे हम। यहाँ पे डी का मान ये है, यहाँ पे डी का मतलब है डी अपॉन डी जेड, ये रखेंगे हम यहाँ पे। यहाँ पे डी का मान डी अपॉन डी एक्स नहीं है, यहाँ पे जेड है। यहाँ पे जैसे हम ये सब्सटीट्यूट करते हैं, यहाँ पे ये मान रखते हैं हम, ये रखेंगे तो यहाँ पे डी आएगा, डी होगा यहाँ पे डी अपॉन डी जेड, इस तरह से होगा। यहाँ पे ध्यान रखना स्वतंत्र चर जेड बन जाएगा। तो और यहाँ पे पावर टू हो, पावर टू हो और यहाँ पे सेकंड अवकलन हो, तो हम ये लिखेंगे ए की power two D D minus one, और ये वाई है तो वाई ऐसे कैसे लास्ट में आता रहेगा। यदि पावर थ्री होगी तो हम ए की पावर थ्री रखेंगे, डी रखेंगे, डी माइनस वन रखेंगे, डी माइनस टू रखेंगे, और इसी तरह से हम एन टाइम तक करेंगे। तो एन टाइम करेंगे तो हमारे पास इस तरह से मिलेगा। तो यहाँ पे देखो जितनी पावर होती है, यहाँ पे थ्री पावर है तो हम इसको तीन बार लिखेंगे, एक बार डी लिखेंगे, फिर से एक वन करेंगे और फिर से वन, साथ में जो भी गुणा में, यहाँ पे एक गुणा में तो एक की पावर उतनी होगी जितनी यहाँ पे पावर में है। तो यहाँ पे थ्री पावर है तो यहाँ पे थ्री पावर हो गई। इसी तरह से यहाँ पे देखो यहाँ पे पावर में टू है तो इसको टू बार लिखेंगे, डी डी माइनस वन, ये दो बार हो चुका है, दो फंक्शन हो चुके हैं यहाँ पे। और यहाँ पे X के साथ गुणा में a है तो हम a की पावर लिखेंगे यहाँ पे टू, तो यहाँ पे a की पावर टू लिख दी। इसी तरह से हम आगे तक इसको सोल्व करते हैं। तो ये मान हम यहाँ पे रख देते हैं इस समीकरण में। जैसे हम इस समीकरण में ये मान रखेंगे तो ये समीकरण बदल जाएगी इस तरह से। अचर गुणांक वाले रैखिक अवकल समीकरण जो हमने पहले पढ़ लिया है ये उस रूप में बदल जाएगी। ये अचर गुणांक वाली में बदल जाएगी तो हम उसको आगे सोल्व कर सकते हैं, क्योंकि उसको सोल्व करना हमने पहले पढ़ लिया इस चैप्टर में। ये जो चैप्टर पाँच था, ये Curiosity Foundation की जो बुक है उसमें चैप्टर नंबर पाँच है, जिसके अंदर ये अचर गुणांकों को जो हल करने की विधि थी, अचर गुणांक वाले रैखिक अवकल समीकरण, उस विधि से हम इसको आगे हल कर देंगे, उसमें बदल जाएगी। यहाँ पे हमें ध्यान में रखना है कि यहाँ पे परतंत्र चर y बनेगा और स्वतंत्र चर यहाँ पे z होगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो है स्वतंत्र चर x, लेकिन जैसे हम इनका उपयोग करेंगे यहाँ पे ये प्रतिस्थापित करेंगे और इस तरह से हम मान लेंगे यहाँ पे ए एक्स प्लस बी, इसको हम e की पावर z मान लेंगे तो हमारे पास स्वतंत्र चर बदल जाएगा और ये हो जाएगा z के रूप में। तो ये हमें ध्यान में रखना है। अब हम इसके ऊपर एक एग्जाम्पल सोल्व करेंगे ताकि हम इसको और भी अच्छे से समझ सकें। तो यहाँ पे ये है example number one. Example number one से हम इसको समझते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो इक्वेशन है यहाँ पे ये d के रूप में दी हुई है हमें, और यहाँ पे देखो थ्री है, यहाँ पे ए के स्थान पे थ्री है, बी के स्थान पे टू है, तो यहाँ पे थ्री एक्स प्लस टू और इसकी पावर टू है, तो यहाँ पे देखो इसकी अवकलन की पावर भी टू है, यहाँ पे इसकी पावर वन है तो अवकलन की पावर भी वन है, और यहाँ पे ये कांस्टेंट आ गया है फिर आगे। तो यहाँ पे हमारे हमने पहचान लिया कि ये लिजान्ड्रे रैखिक अवकल समीकरण वाला क्वेश्चन है और इसको सोल्व करना है तो हमें इसके अंदर मानना पड़ेगा। सर्वप्रथम हम ये जो पूरा फंक्शन है इसको हम e की पावर z मानेंगे, तो हम यहाँ पे मान लेंगे थ्री एक्स प्लस टू, इसको e की पावर z मान लेंगे। तो दोनों तरफ हम लॉग लेंगे तो z का मान हमें मिलेगा लॉग थ्री एक्स प्लस टू, हमें z का मान ये मिल चुका है। अब हम इसको करेंगे सब्सटीट्यूट जो हमने अभी अभी पढ़ा था, तो हम यहाँ पे देखो इस तरह से करेंगे a x plus b d y upon d x होता है तो हम उसको लिखते हैं ए डी वाई, लेकिन यहाँ पे डी का मतलब क्या है, डी अपॉन डी जेड, और डी अपॉन डी जेड है, और यहाँ पे देखो डबल होगा तो डबल के लिए क्या करेंगे ए की power two d d minus one, और यहाँ पे डी का मान है डी अपॉन डी जेड, ये आता है यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे पहले से हमें डी दे दिया और इस डी का मान है यहाँ पे डी अपॉन डी एक्स, ये है इसका मान। तो क्योंकि यहाँ पे देखो ये तो हमारा क्वेश्चन था और क्वेश्चन में तो ये दे रखा, लेकिन अब हम इसको चेंज कर दिया, हमने तो ये मान लिया, तो हमें यहाँ पे डी लिखना पड़ेगा, लेकिन डी नहीं लिख सकते अब क्योंकि डी तो इसमें पहले से आ गया, पहले से आ गया तो हम डी के स्थान पे डी डैश लिखेंगे, जहाँ डी है डी के बजाय डी डैश। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे डी, तो यहाँ पे मैंने डी डैश लिख दिया, यहाँ पे डी है तो यहाँ पे भी मैंने डी डैश लिख दिया। हम इसको चेंज कर लेंगे क्योंकि एक ही वेरिएबल को हम दो बार यूज में नहीं ले सकते, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में हमने डी दे दिया तो डी दे दिया तो हम कुछ अलग मानेंगे, तो मैंने यहाँ पे डी डैश मान लिया और वही तरीका लगा दिया हमने। यहाँ पे ए के स्थान पे यहाँ पे थ्री था, यानी कि एक्स के साथ में यहाँ पे तीन है तो यहाँ पे तीन की पावर टू आएगी, तो यहाँ पे तीन की पावर टू हो गई। और उसके बाद यहाँ पे पावर टू है तो हम इसको दो बार लिखेंगे, तो D dash D dash minus one. ये डैश क्यों लिखा है हमने, क्योंकि हमारे पास डी पहले से आ गया इसलिए हमने यहाँ पे डैश लिखा है। तो यहाँ पे देखो डी डैश क्या होगा, डी अपॉन डी जेड, ये होता है इस तरह से। ये तो है इसका मेन सूत्र, ये जो अभी अभी हमने पढ़ा था ये तो है इसके मेन फॉर्मूले, और यहाँ पे हमने क्या है इसको यूज में लिया है इन फॉर्मूलों को। तो यहाँ पे अब हम ये मान रख देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे ये पावर टू वाला था तो मैंने यहाँ पे ये मान रख दिया, ये पावर टू वाला, और यहाँ पे है पावर वन, डी है यहाँ पे थ्री एक्स प्लस टू, इसकी पावर वन है तो यहाँ पे मैंने ये रख दिया। तो यहाँ पे इसको रखने के बाद हमें ये इक्वेशन मिल गई। और यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या है हमारे पास x है, तो x के स्थान पे यहाँ से मान रखेंगे, x का मान यहाँ पे क्या आएगा, ये टू तो इस साइड में आ जाएगा, तो e की पावर z माइनस टू, और ये x के साथ में बटे ये तीन गुणा में तो ये बटे हुए में चल जाएगा, यानी कि ये इस तरह से होगा। मैं करके बता देता हूँ, थ्री एक्स प्लस टू ई की पावर जेड है, तो हम यहाँ पे x का मान लिखेंगे ई की power z minus two divide by three. यहाँ से पक्षांतरण करके x का मान हमारे ये मिल चुका। तो यहाँ पे जहाँ जहाँ पे भी x है वहाँ पे हम x का ये मान रखेंगे, क्योंकि अब हमें इसको z के रूप में बदलना है, e की पावर z है यहाँ पे, तो हम इसको z में बदलेंगे। और यहाँ पे है दो, z में हमने क्यों बदला, क्योंकि यहाँ पे देखो जैसे हम प्रतिस्थापित करते हैं तो हमारे पास स्वतंत्र चर, स्वतंत्र चर देखो यहाँ पे, यहाँ पे z बन जाएगा, तो हम इसको इस तरह से करेंगे। अब यहाँ पे देखो e की पावर z में बदल दिया हमने, यहाँ पे भी e की पावर z रख दिया, सॉरी यहाँ पे भी ये x का मान रख दिया और यहाँ पे भी x का मान रख दिया। X का मान रखेंगे तो हमें ये मिलेगा, यहाँ पे e की power z minus two divide by three, e की power z minus two divide by three. अब हम इसको कैलकुलेट करके इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पे इसको कैलकुलेट किया हमने पूरा, यहाँ पे डी डैश को अंदर गुणा कर दिया, थ्री की पावर टू को ओपन कर दिया और आगे इसको सोल्व कर दिया कैलकुलेट करके, तो हमें ये मिला डी डैश की पावर टू माइनस फोर। और यहाँ पे इसको भी हम सोल्व करके लिखेंगे तो इसको सोल्व करने के बाद हमें मिलेगा वन बाई थ्री ई की power two z minus one. अब ये देखो ये तो नॉर्मल क्वेश्चन हो गया, ये तो हमें सोल्व करना आता है, क्योंकि यहाँ पे देखो डी के साथ में यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू है, तो हम इसको सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम फंक्शन ऑफ डी लिखेंगे सबसे पहले, तो यहाँ पे फंक्शन ऑफ डी लिखेंगे तो यहाँ पे आएगा फंक्शन ऑफ डी, डी की पावर डैश, ये डी डैश की पावर टू माइनस की फोर। यहाँ पे फंक्शन ऑफ डी लिखते थे हम, तो यहाँ पे फंक्शन ऑफ डी डैश लिखेंगे हम, क्योंकि फंक्शन ऑफ डी तो तब आता जब यहाँ पे डी होता है। यहाँ पे डी डैश हमने मान रखा है और यहाँ पे डी डैश का मान क्या है, डी अपॉन डी जेड है। तो यहाँ पे इसको आगे सोल्व करेंगे हम, तो यहाँ पे हमें फंक्शन ऑफ डी मिल चुका। अब हम इसकी प्राप्त करेंगे सहायक समीकरण। सहायक समीकरण होती है function of m equal to zero. तो यहाँ पे देखो सहायक समीकरण होती है function of m equal to zero. तो यहाँ पे जहाँ जहाँ पे भी डी डैश है वहाँ हम एम रख देंगे और उसको जीरो के बराबर करेंगे। तो यहाँ पे डी डैश था तो वहाँ पे हमने एम लिख दिया। तो यहाँ पे, और यहाँ पे देखो यहाँ पे नौ है तो यहाँ पे सहायक ये फंक्शन ऑफ डी में यहाँ पे नौ भी आएगा। तो यहाँ पे देखो नौ तो नौ के स्थान पे आ गया और डी के स्थान, डी डैश के स्थान पे आ गया एम, तो एम की पावर टू माइनस के फोर हो गए।
तो यहाँ से हमें एम के मान मिलेंगे। तो एम के यहाँ पे एम का मान मिल चुका है हमें यहाँ पे टू और माइनस के टू, क्योंकि देखो यहाँ पे एम ये फोर है, फोर इस साइड में जाएगा तो प्लस के फोर हो जाएगा। तो यहाँ से एम के दो मान मिलेंगे, प्लस माइनस टू, तो प्लस के टू और माइनस के टू, एम के हमारे पास दो मान हो चुके। अब हमें एम मिल चुका है, अब हम लिखेंगे इसका CF. तो CF आएगा इस तरह से, ये हो चुका है इसका CF. अब CF हमें मिल चुका है, अब हम प्राप्त करेंगे इसका PI. तो PI प्राप्त करने के लिए हम PI का फॉर्मूला लगाएंगे। PI का सूत्र होता है one upon function of D into Q. Q के स्थान पे देखो यहाँ पे ये दिया हुआ है हमें, तो क्यू के स्थान पे मैंने ये लिख दिया ई की power two Z minus one upon three, ये हो गया मेरा क्यू का मान। अब यहाँ पे देखो फंक्शन ऑफ डी है और फंक्शन ऑफ डी हमारे पास ये है, तो यहाँ से फंक्शन ऑफ डी का मान रखिए, इसको आगे सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे मैंने फंक्शन ऑफ डी का मान रख दिया one upon nine D dash की पावर टू माइनस फोर, ये तो हो गया फंक्शन ऑफ डी का मान, और ये यहाँ पे जो भी था उसको मैंने यहाँ पे क्यू का मान ऐसे कैसे लिख दिया। अब हम इसको सोल्व करेंगे तो इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक तो ये हो जाएगा ई की power two Z by three, एक हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री। तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, PI लिख दिया हमने यहाँ पे इस तरह से, इसको हमने अलग अलग करके इसको सोल्व कर लिया। तो अलग अलग करके सोल्व करने के बाद हमें PI मिलेगा ये, क्योंकि हमने PI ज्ञात करना पहले से कई बार PI ज्ञात किया हमने, तो PI ज्ञात करना हमें अच्छे से आता है, इसलिए मैं इसको डायरेक्ट यहाँ पे लिख देता हूँ कि PI का मान हमें ये मिलेगा। अब यहाँ पे देखो हमें PI मिल चुका है और हमें CF भी मिल चुका है, तो हम इसका हल लिखेंगे y equal to C F plus P I. लेकिन यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ पे देखो PI हमें जेड के पदों में लिखना है, क्योंकि यहाँ पे देखो यहाँ पे जो हमारे पास डी डैश है, डी डैश यहाँ पे है डी अपॉन डी जेड, तो ये डी अपॉन डी जेड वाला क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो यहाँ पे स्वतंत्र चर है हमारे पास जेड, और PI के अंदर स्वतंत्र चर आता है यहाँ पे, तो यहाँ पे स्वतंत्र चर यहाँ पे जेड है, इसलिए यहाँ पे जेड आया। और CF के अंदर भी आप देखोगे तो CF के अंदर भी यहाँ पे देखो जेड आ रहा है, कहीं पे भी अक्स नहीं लिखना है, यहाँ पे हमें जेड लिखना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्वतंत्र चर हमारे पास जेड है। तो हमने आगे इसको सोल्व करना है, यहाँ पे हमें जेड के रूप में हमने ये लिख दिया CF और PI, तो इसका हल लिखेंगे हम y equal to C F plus P I. तो हमारा हल हो जाएगा इस तरह से। इसको हम थोड़ा सा कैलकुलेट करके इस तरह से लिख दिया, चार को बाहर कॉमन लिख दिया, तो ये भी PI है, आप ये भी यूज में ले सकते हो और ये भी यूज में ले सकते हो। यहाँ से चार को कॉमन लिया है इसलिए यहाँ पे 108 हो गया। तो यहाँ पे हमारे पास PI हो चुका है, तो PI और CF दोनों मिल चुका है। तो अब हम इसको लिखेंगे y equal to C F plus P I, तो इसका व्यापक हल होगा y equal to C F plus P I. तो CF और PI को ऐड करके हमने लिख दिया, लेकिन ये तो जेड के पदों में आया है, हमें जेड को हटाना है यहाँ पे, क्योंकि जेड का मान हमारे पास है ये, तो जेड का मान हम रखेंगे log three x plus two. तो जेड का मान जैसे मैं यहाँ पे रुकूंगा तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी C one three x plus two की power two, C two three x plus two की पावर माइनस के टू प्लस वन अपॉन एक सौ आठ थ्री एक्स प्लस टू की power two log three x plus two plus one. ये हो जाएगा हमारा हल। एग्जाम्पल नंबर वन का आंसर हो चुका है ये। यहाँ पे ये ई की पावर टू जेड है और यहाँ पे जेड का मान हमने रख दिया लॉग के पदों में, जो भी हमारे पास यहाँ पे है लॉग थ्री एक्स प्लस टू। ये मान रखने के बाद ये कैसे आया है, तो ये लॉग की प्रॉपर्टी से आया है। लॉग की प्रॉपर्टी आप पढ़ लेना एक बार, उससे आपको पता चल जाएगा कि हमने इसको इस तरह से कैसे लिख दिया।